ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। पूरी प्लेलिस्ट की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। बहुत सारी कमांड्स हमने पढ़ ली हैं ऑलरेडी, लेकिन कुछ बेसिक कमांड्स, कुछ बेसिक shortcuts इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं। Linux हमारे काम को आसान कर देती है, राइट? Linux की कमांड अगर आपको आती है तो चीजें आसान हो जाएंगी आपके लिए, लेकिन ये shortcuts Linux को आसान कर देंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं।
पहला शॉर्टकट है कि जैसे मैं यहाँ पे फाइव पे हूँ, एंड पे हूँ, तो मेरे को यहाँ पे जाना है, स्टार्टिंग पे जाना है, तो मैं कैसे जाऊँगा? या फिर मैं स्टार्टिंग पे हूँ या फिर कहीं पर भी हूँ बीच में, मेरे को स्टार्टिंग में या फिर एंडिंग में जाना है। ऑब्वियसली आप लेफ्ट एंड राइट की का तो यूज कर ही सकते हैं, जैसे कि मैं अभी कर रहा हूँ। लेकिन अब देखिएगा, कंट्रोल ए करता हूँ तो स्टार्टिंग में चला जाएगा, कंट्रोल ई करता हूँ तो एंडिंग में चला जाएगा। ठीक है, फिर से सुनिएगा, कंट्रोल ए स्टार्टिंग में, कंट्रोल ई एंडिंग में। ठीक है, अब सुनिए। अच्छा, अब मेरे को करना है, अब मेरे को एक एक वर्ड पीछे जाना है, तो मैं यूज करूंगा ऑल्ट बी। ऑल्ट बी वर्ड को स्किप करने के लिए, ठीक है, ऑल्ट बी पीछे जाने के लिए, ऑल्ट एफ फॉरवर्ड जाने के लिए। ठीक है, तो स्टार्टिंग से बोल रहा हूं, control A starting of the line, control E ending of the line, alt B एक एक वर्ड पीछे जाने के लिए, बैकवर्ड जाने के लिए, ऑल्ट एफ एक एक वर्ड आगे जाने के लिए। अब देखिए लास्ट कमांड मैंने क्या चलाई थी, ठीक है, लास्ट कमांड देखो मैंने जैसे ये चलाई है तो मैं जा सकता हूँ लास्ट कमांड पे, ठीक है, ऑब्वियसली, लेकिन मैं अप अप की प्रेस करना नहीं चाहता हूं, तो इसके लिए एक शॉर्टकट है, कंट्रोल आर सर्च करिए, एंड अगर आपको कुछ याद है कि आप क्या कमांड चला रहे थे तो वो लिख लीजिए। जैसे कि मैं एक एस आर टी फाइल क्रिएट कर रहा था यूट्यूब के लिए ही, ठीक है, यानी कि सबटाइटल के लिए, तो मैं लिखता हूँ एस आर टी। तो देखो जैसे ही एस आर टी लिखा तो इसने लिख दिया यहाँ पे nano M V N dot S R T. जैसे ही मैं एंटर करूंगा तो ये कमांड चल जाएगी, देखो चल भी गई है, ठीक है, और ये खुल भी गया है, देखो सबटाइटल की फाइल। ठीक है, तो अभी तक हमने क्या क्या देख लिया है, हमने देख लिया है कि स्टार्टिंग ऑफ द लाइन में कैसे आते हैं, एंडिंग ऑफ द लाइन में कैसे आते हैं, एक एक वर्ड स्किप कैसे करते हैं, कंट्रोल ए से starting of the line, control E से ending of the line, alt B से एक एक वर्ड पीछे, ऑल्ट एफ से एक एक वर्ड आगे। अब देखिए मैंने इतना सब कुछ लिख दिया है, मेरे को सब कुछ हटाना है, मेरे को सब कुछ हटाना है, बल्कि देखिएगा मैं बीच में चला जाता हूँ, वहीं पे यहाँ पे चला जाता है। अब देखिए मेरे को थ्री फोर फाइव हटाने हैं, तो मैं क्या करूंगा, कंट्रोल के करूंगा, पूरी लाइन हट जाएगी। ठीक है, कंट्रोल के से पूरी लाइन हट जाएगी। अगर आपको जो आपने हटाया है फिर से पेस्ट करना है तो कंट्रोल वाई कर दीजिए। ठीक है, अब देखो मैं फाइव पे हूं एंड में, वो भी ऑब्वियसली अगर अब मैं कंट्रोल के करूंगा तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि जहां पर मेरा कर्सर है उसके आगे कुछ भी नहीं है। अब देखिए मैं कुछ रैंडम यहाँ पे डाल देता हूं और बी पे आ गया हूं, देखो मैं, और कंट्रोल के करूंगा ना तो करंट से लेके एंडिंग तक सब हट जाएगा, करंट से लेके एंडिंग तक सब हट जाएगा। ठीक है, अच्छा पीछे वाला काटने के लिए और वापस लाना है तो कंट्रोल वाई, ठीक है ना, वापस बी पे गए क्योंकि हमें फाइव चाहिए, कंट्रोल के किया आगे वाला उड़ाने के लिए। अच्छा अब मेरे को क्या करना है, मेरे को डिलीट करना है सर ये, तो मैं टच पे गया, ठीक है, क्योंकि मेरे को अब टच उड़ाना है, या फिर मान लीजिए मैं टू पे हूँ और मेरे को टच वन टू हटाना है, ठीक है ना, तो क्या करूंगा, कंट्रोल you करूंगा और टच वन टू अब हट जाएंगे। देखिए कंट्रोल वाई करेंगे, ठीक है, एक तरह से कंट्रोल वाई क्या करता है, अब जैसे आपने कंट्रोल you press किया, ठीक है, तो करंट से लेके स्टार्ट तक सब हट गया, वो हट के मेमोरी में चला जाता है असल में, कंट्रोल वाई से वो वापस आ जाता है मेमोरी से, ठीक है। क्लिपबोर्ड नहीं है लेकिन एक मेमोरी है, ठीक है। अब देखिए हमें अब कई सारे shortcuts आ गए हैं। स्टार्टिंग में जाना है कंट्रोल ए, एंडिंग में जाना है कंट्रोल ई, ठीक है। वर्ड बैक जाना है, है ना, ऑल्ट बी कर करके चले जाएंगे, ऑल्ट एफ करके आगे आगे चले जाएंगे, ठीक है। आगे की लाइन हटानी है कंट्रोल के, वापस लानी है कंट्रोल वाई, ठीक है। पीछे की लाइन हटानी है पूरी की पूरी, कंट्रोल you, वापस लानी है कंट्रोल वाई, ठीक है। अच्छा मैंने कुछ किया, ठीक है, बहुत तगड़ा काम कर दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। लेकिन अब अगर मैं चाहता हूँ कि जो कंट्रोल you से मैंने हटाया था वो वापस लाना है, तो अब भी मैं ला सकता हूँ कंट्रोल वाई करके, ठीक है। अच्छा अब मान लीजिए आपने यहाँ पे लिखा हुआ है, बहुत सारा कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, ठीक है, लेकिन आपको पता है थ्री की स्पेलिंग क्या है, ये तो नहीं है। अगर आप कंट्रोल के करेंगे तो सब कुछ उड़ जाएगा, ठीक है, लेकिन आप चाहते हैं कि एंड ऑफ the word ही उड़े, यानी कि ये सारे ई उड़ जाए सारे, ठीक है ना। तो ऑल्ट डी आप प्रेस करिए, है ना, हम कहाँ पे थे, हमें यहाँ से करना है ऑल्ट डी, हाँ ऑल्ट डी प्रेस करिए, सारे उड़ जाएंगे, ठीक है, करंट वर्ड के। अच्छा अब आप मान लीजिए यहाँ पे टी टी लिखा है बहुत सारे, अब आपको पता है कि अगर मैं कंट्रोल you कर देता हूं तो सारे उड़ जाएंगे, है ना, वर्ड्स, लेकिन आप चाहते हैं सिर्फ करंट वर्ड के स्टार्टिंग से उड़े, समझ रहे, यानी कि आप चाहते हैं कि ये उड़े, ठीक है। तो आप क्या प्रेस करोगे, कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करोगे, ठीक है। एक बार फिर से देख लेते हैं सब कुछ जो जो पड़ा है। Control A start, control E end, ठीक है, ऑल्ट बैकवर्ड जा रहे हैं, alt B B B, alt forward जा रहे हैं, एफ एफ एफ, ठीक है। अच्छा चार हो गए हैं, अब मैं बीच में आ गया कहीं, ठीक है, कंट्रोल के किया, सारी लाइन उड़ गई, कंट्रोल वाई वापस, ठीक है, पीछे वाली लाइन उड़ानी है, कंट्रोल you उड़ गई, कंट्रोल वाई वापस, ठीक है। वर्ड में कुछ लिख रहे हैं आप, आगे से उड़ाना है आपको, है ना, यहाँ से उड़ाना है, ऑल्ट डी कर देंगे तो ये उड़ जाएगा, ठीक है, आगे वाला, पीछे वाला उड़ाना है कुछ, ठीक है, पीछे वाला उड़ाना है तो क्या करेंगे आप, कंट्रोल डब्ल्यू करेंगे, ठीक है। और एक और शॉर्टकट है ना, कंट्रोल are, जो कि हिस्ट्री सर्च करने के लिए होता है, ठीक है, ठीक है। चलिए अब मान लेते हैं आपने बहुत सारा काम किया यहाँ पे, एल एस है ना, फिर बहुत सारा आपको क्लियर करना है, तो क्लियर करके यहाँ पे क्लियर लिख दीजिए, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन एक और तरीका है, कंट्रोल एल, क्लियर हो जाएगा। अब देखिए आपको terminal बंद करना है मान लेते हैं, ठीक है, आप कुछ कुछ कर रहे हो, ठीक है, आपका काम हो गया, कंट्रोल डी कर दीजिए, आपका terminal बंद हो जाएगा, ठीक है। terminal चलाना है, कंट्रोल ऑल्ट टी, ठीक है, उबुंटू में चलता है, ठीक है, कंट्रोल ऑल्ट टी terminal चल जाएगा, कंट्रोल डी terminal बंद हो जाएगा, ठीक है। जूम इन करना है, कंट्रोल शिफ्ट प्लस, प्लस यानी कि बैक स्पेस के लेफ्ट वाला बटन, ठीक है ना, जहाँ पे इक्वल भी है, ठीक है, control shift plus, zoom out करना है, कंट्रोल माइनस, ठीक है, प्लस के साइड वाला, zoom in, control shift plus, zoom out, control minus. And tab तो आपको पता ही होगा वैसे, है ना, जैसे मान लीजिए एल एस, मेरे को मान लीजिए हाँ कैट करना है इस फ़ाइल को M V N dot S R T को, तो मैं एम वी लिखूंगा, टैब करूंगा ना, ऑटो कंप्लीट हो जाएगा इसका नाम, ठीक है। अब देखिए जैसे कि मैं ये सी टी ए लिख दिया, कैट था यहाँ पे, अगर मैं सी डी करना चाहता हूँ, ठीक है। अब देखिए एक और चीज, अब मैं खोलना चाहता हूँ डाउनलोड्स को, या फिर मान लीजिए चलो डॉक्यूमेंट्स खोलना है मेरे को, ठीक है, तो मैं कैपिटल डी लिखूंगा, ठीक है। जैसे ही मैं टैब दबाऊंगा ना तो ऑप्शन दिखा देगा, सर डी से बहुत सारे ऑप्शन हैं, डेस्कटॉप है, डॉक्यूमेंट्स, डाउनलोड्स है, आपको कौन सी है, तो मैं डी ओ लिखता हूँ, ठीक है। एक बार टैब दबाऊंगा, दो बार टैब दबाऊंगा, तो देखिए फिर से कह रहा है कि देखो दो फोल्डर हैं डी ओ से भी, अब कौन सी है, अब मैं लिखूंगा डी ओ डब्ल्यू, सर मेरे को डाउनलोड चाहिए। अब डी ओ डब्ल्यू से सिर्फ एक ही फोल्डर है तो वही ऑटो कंप्लीट हो जाएगा। अगर वो ऑटो कंप्लीट नहीं होता तो मतलब है कोई और फोल्डर होता डी ओ डब्ल्यू से स्टार्ट होने वाला, तो वो आ जाता है ना, जिस तरह से यहाँ पे आया है, ठीक है। अब मैं सी डी कर सकता हूँ और देख सकता हूँ डाउनलोड्स क्या क्या है, ठीक है।